C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय 10, क्षेत्रमिति, पृष्ठ 234, प्रश्नावली 10.2। 1। निम्नलिखित आकृतियों के Kshetraphal ज्ञात कीजिए। 10.3.1 Aayat का Kshetraphal. एक वर्गांकित पेपर की सहायता से क्या हम बता सकते हैं कि एक Aayat का Kshetraphal कितना होगा जिसकी लंबाई 5 सेंटीमीटर तथा चौड़ाई 3 सेंटीमीटर है? ग्राफ पेपर पर एक Aayat बनाइए जिस पर 1 सेंटीमीटर गुणा 1 सेंटीमीटर के Varg हों। आकृति 10.13। यह Aayat 15 वर्गों को पूर्णतया ढक लेता है। Aayat का Kshetraphal बराबर 15 वर्ग सेंटीमीटर है, जिसे हम 5 गुणा 3 वर्ग सेंटीमीटर यानी लंबाई गुणा चौड़ाई के रूप में भी लिख सकते हैं। पृष्ठ 235। कुछ आयतों की भुजाओं की मापें दी गई हैं। इन्हें ग्राफ पेपर पर रखकर तथा वर्गों की संख्या को गिनकर इनका Kshetraphal ज्ञात कीजिए। लंबाई, चौड़ाई, Kshetraphal 3 centimetre, 2 centimetre dash, 5 centimetre, 4 centimetre dash, 6 centimetre, 5 centimetre dash. इससे हम क्या निष्कर्ष निकालते हैं? हमने देखा कि Aayat का Kshetraphal बराबर लंबाई गुणा चौड़ाई। बिना ग्राफ पेपर की सहायता से क्या हम एक Aayat का Kshetraphal ज्ञात कर सकते हैं जिसकी लंबाई 6 सेंटीमीटर तथा चौड़ाई 4 सेंटीमीटर है? हाँ, यह संभव है। Aayat का Kshetraphal बराबर लंबाई गुणा चौड़ाई बराबर 6 सेंटीमीटर गुणा 4 सेंटीमीटर बराबर 24 वर्ग सेंटीमीटर। प्रयास कीजिए। 1. अपनी कक्षा के फर्श का Kshetraphal ज्ञात कीजिए। 2. अपने घर के किसी एक दरवाजे का Kshetraphal ज्ञात कीजिए। 10.3.2 वर्ग का Kshetraphal. आइए अब हम एक वर्ग पर विचार करते हैं जिसकी भुजा की लंबाई 4 सेंटीमीटर है। आकृति 10.14। इस वर्ग का Kshetraphal कितना होगा?
पृष्ठ 236। यदि हम इसे सेंटीमीटर ग्राफ पेपर पर रखते हैं तब हम क्या देखते हैं? यह 16 वर्गों को पूर्णतया ढक लेता है, इसलिए वर्ग का क्षेत्रफल बराबर 16 वर्ग सेंटीमीटर बराबर 4 गुणा 4 वर्ग सेंटीमीटर। कुछ वर्गों की एक भुजा की लंबाई दी गई है। ग्राफ पेपर की सहायता से उनके क्षेत्रफलों को ज्ञात कीजिए। एक भुजा की लंबाई, वर्ग का क्षेत्रफल 3 centimetre dash 7 centimetre dash 5 centimetre dash. इससे हम क्या निष्कर्ष निकालते हैं? हमने देखा कि प्रत्येक स्थिति में वर्ग का क्षेत्रफल बराबर भुजा गुणा भुजा। आप प्रश्नों को हल करते समय इसका प्रयोग एक सूत्र के रूप में कर सकते हैं। उदाहरण 13। एक Aayat का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी लंबाई तथा चौड़ाई क्रमशः 12 सेंटीमीटर तथा 4 सेंटीमीटर है। हल: Aayat की लंबाई बराबर 12 सेंटीमीटर, Aayat की चौड़ाई बराबर 4 सेंटीमीटर, Aayat का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणा चौड़ाई बराबर 12 सेंटीमीटर गुणा 4 सेंटीमीटर बराबर 38 वर्ग सेंटीमीटर। उदाहरण 14 है। एक वर्गाकार भूखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी एक भुजा की लंबाई 8 मीटर है। हल: वर्ग की भुजा बराबर 8 मीटर, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर भुजा गुणा भुजा बराबर 8 मीटर गुणा 8 मीटर बराबर 64 वर्ग मीटर। उदाहरण 15 है। एक आयताकार गत्ते का क्षेत्रफल 36 वर्ग सेंटीमीटर तथा इसकी लंबाई 9 सेंटीमीटर है। गत्ते की चौड़ाई ज्ञात कीजिए। हल: आयताकार गत्ते का क्षेत्रफल बराबर 36 वर्ग सेंटीमीटर, लंबाई बराबर 9 सेंटीमीटर, चौड़ाई प्रश्न चिन्ह। Aayat का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणा चौड़ाई, इसलिए चौड़ाई बराबर क्षेत्रफल भाग लंबाई बराबर 36 भाग 9 सेंटीमीटर बराबर 4 सेंटीमीटर। अतः आयताकार गत्ते की चौड़ाई 4 सेंटीमीटर है। पृष्ठ 237। उदाहरण 16। बॉब 3 मीटर चौड़ाई तथा 4 मीटर लंबाई वाले एक कमरे में वर्गाकार टाइलें लगाना चाहता है। यदि प्रत्येक वर्गाकार टाइल की भुजा 0.5 मीटर हो तो कमरे के फर्श को ढकने के लिए कितनी टाइलों की आवश्यकता होगी?
हल, कमरे में लगने वाली सभी टाइलों का कुल Kshetraphal फर्श के Kshetraphal के बराबर होगा। कमरे की लंबाई बराबर चार मीटर, कमरे की चौड़ाई बराबर तीन मीटर, फर्श का Kshetraphal बराबर लंबाई गुणा चौड़ाई बराबर चार मीटर गुणा तीन मीटर बराबर बारह Varg मीटर। एक वर्गाकार टाइल का Kshetraphal बराबर भुजा गुणा भुजा बराबर शून्य दशमलव पाँच मीटर गुणा शून्य दशमलव पाँच मीटर बराबर शून्य दशमलव दो पाँच Varg मीटर। आवश्यक कुल टाइलों की संख्या बराबर फर्श का Kshetraphal भाग एक टाइल का Kshetraphal बराबर बारह भाग शून्य दशमलव दो पाँच बराबर एक हजार दो सौ भाग पच्चीस बराबर अड़तालीस टाइलें। उदाहरण सत्रह है। एक मीटर पच्चीस सेंटीमीटर चौड़ाई तथा दो मीटर लंबाई वाले कपड़े के एक टुकड़े का Kshetraphal Varg मीटर में ज्ञात कीजिए। हल, कपड़े की लंबाई बराबर दो मीटर, कपड़े की चौड़ाई बराबर एक मीटर पच्चीस सेंटीमीटर बराबर एक मीटर जमा शून्य दशमलव दो पाँच मीटर बराबर एक दशमलव दो पाँच मीटर। चूंकि 25 सेंटीमीटर बराबर शून्य दशमलव दो पाँच मीटर। कपड़े का Kshetraphal बराबर कपड़े की लंबाई गुणा कपड़े की चौड़ाई बराबर दो मीटर गुणा एक दशमलव दो पाँच मीटर बराबर दो दशमलव पाँच शून्य Varg मीटर। प्रश्नावली दस दशमलव तीन। एक, उन आयतों का Kshetraphal ज्ञात कीजिए जिनकी भुजाएँ नीचे दी गई हैं। ए तीन सेंटीमीटर और चार सेंटीमीटर, बी बारह मीटर और इक्कीस मीटर, सी दो किलोमीटर और तीन किलोमीटर, डी दो मीटर और सत्तर सेंटीमीटर। दो, उन वर्गों का Kshetraphal ज्ञात कीजिए जिनकी भुजाएँ निम्नलिखित हैं। ए दस सेंटीमीटर, बी चौदह सेंटीमीटर, सी पाँच मीटर। तीन, तीन आयतों की विमाएँ निम्नलिखित हैं। ए नौ मीटर और छह मीटर, बी तीन मीटर और सत्रह मीटर, सी चार मीटर और चौदह मीटर। इनमें से किसका Kshetraphal सबसे अधिक है और किसका सबसे कम? पृष्ठ दो सौ अड़तीस। चार, पचास मीटर लंबाई वाले एक आयताकार बगीचे का Kshetraphal तीन सौ Varg मीटर है। बगीचे की चौड़ाई ज्ञात कीजिए।
पाँच। 500 मीटर लंबाई तथा 200 मीटर चौड़ाई वाले एक आयताकार भूखंड पर आठ रुपये प्रति सौ Varg मीटर की दर से टाइल लगाने का व्यय ज्ञात कीजिए। छह। एक मेज के ऊपरी पृष्ठ की माप दो मीटर गुणा एक मीटर पचास सेंटीमीटर है। मेज का Kshetraphal Varg मीटर में ज्ञात कीजिए। सात। एक कमरे की लंबाई चार मीटर तथा चौड़ाई तीन मीटर पचास सेंटीमीटर है। कमरे के फर्श को ढकने के लिए कितने Varg मीटर गलीचे की आवश्यकता होगी? आठ। एक फर्श की लंबाई पाँच मीटर तथा चौड़ाई चार मीटर है। तीन मीटर भुजा वाले एक वर्गाकार गलीचे को फर्श पर बिछाया गया है। फर्श के उस भाग का Kshetraphal ज्ञात कीजिए जिस पर गलीचा नहीं बिछा है। नौ। पाँच मीटर लंबाई तथा चार मीटर चौड़ाई वाले एक आयताकार भूखंड पर एक मीटर भुजा वाली वर्गाकार फूलों की पाँच क्यारियाँ बनाई जाती हैं। भूखंड के शेष भाग का Kshetraphal ज्ञात कीजिए। दस। निम्नलिखित आकृतियों को आयतों में तोड़िए। इनका Kshetraphal ज्ञात कीजिए। भुजाओं की माप सेंटीमीटर में दी गई है। यहाँ दो आकृतियाँ दी गई हैं। ग्यारह। निम्नलिखित आकृतियों को आयतों में तोड़िए और प्रत्येक का Kshetraphal ज्ञात कीजिए। भुजाओं की माप सेंटीमीटर में दी गई है। यहाँ तीन आकृतियाँ दी गई हैं। बारह। एक टाइल की माप पाँच सेंटीमीटर गुणा बारह सेंटीमीटर है। एक क्षेत्र को पूर्णतया ढकने के लिए ऐसी कितनी टाइलों की आवश्यकता होगी जिसकी लंबाई और चौड़ाई क्रमशः ए 144 सेंटीमीटर और 100 सेंटीमीटर है, बी 70 सेंटीमीटर और 136 सेंटीमीटर है। पृष्ठ दो सौ उनतालीस। एक चुनौती। एक सेंटीमीटर वर्गांकित पेपर पर आप जितने भी Aayat बना सकते हैं बनाइए, जिससे कि Aayat का Kshetraphal 16 Varg सेंटीमीटर हो जाए। केवल पूर्ण संख्या की लंबाई पर ही विचार करना है। ए, किस Aayat का Kshetraphal सबसे अधिक है? बी, किस Aayat का Kshetraphal सबसे कम है? यदि आप एक ऐसा Aayat लें जिसका Kshetraphal 24 Varg सेंटीमीटर हो, तो आपके उत्तर क्या होंगे? दिए हुए Kshetraphal के लिए क्या अधिकतम Parimap के Aayat के आकार को बताना संभव है? क्या सबसे कम Parimap के Aayat के बारे में बता सकते हैं? उदाहरण दीजिए और कारण बताइए।
हमने क्या चर्चा की? एक, Parimap एक ऐसी दूरी है जो रेखाखंडों के साथ साथ चलते हुए एक बंद आकृति के चारों ओर एक पूरा चक्कर लगाने में तय करती है। दो, ए, Aayat का Parimap बराबर दो गुणा कोष्ठकों में लंबाई जमा चौड़ाई। बी, Varg का Parimap बराबर चार गुणा भुजा की लंबाई। सी, समबाहु त्रिभुज का Parimap बराबर तीन गुणा भुजा की लंबाई। तीन, ऐसी आकृतियाँ जिसकी सभी भुजाएँ और कोण बराबर हों, बंद Sam Aakrutiyan कहलाती हैं। चार, बंद आकृतियों द्वारा घिरे गए तल के परिमाण को उसका Kshetraphal कहते हैं। पाँच, वर्गांकित पेपर का प्रयोग करके किसी आकृति का Kshetraphal ज्ञात करने के लिए निम्नलिखित परिपाटी को अपनाया जाता है। ए, जिन वर्गों का आधे से कम भाग आकृति से घिरा है, उन्हें छोड़ दीजिए। बी, यदि किसी Varg का आधे से अधिक भाग आकृति से घिरा है तो ऐसे वर्गों को हम एक पूरा Varg ही गिनते हैं। सी, यदि किसी Varg का आधा भाग आकृति से घिरा हो तो उसके Kshetraphal को आधा Varg इकाई लेते हैं। छह, ए, Aayat का Kshetraphal बराबर लंबाई गुणा चौड़ाई। बी, Varg का Kshetraphal बराबर भुजा गुणा भुजा। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.